आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, आप मुझे इंस्टा पे फॉलो करिए, क्योंकि अभी मैं चारधाम गया था तो मां गंगा को मैंने स्टडी किया। स्टडी तो खैर हमने किताबों में पढ़ाई है, लेकिन जब आप कोई चीज असली में देखते हो ना तो आपके होश उड़ जाते हैं। एक डिवाइन एक्सपीरियंस, एक ऐसा एक्सपीरियंस जो शायद शब्दों में बयान नहीं हो सकता। मां गंगा जो करोड़ों लोगों को जिंदगी देती है, ये जिंदा है, अलाइव है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला था गंगा यमुना जीवित है, तभी हम इनकी पूजा कर रहे हैं, क्योंकि ये लोगों की जिंदगी को संवारती हैं, ये देश को चला रही हैं। आप समझ रहे हैं? और मैं तो ये बोलूंगा कि हर कोई जाए गंगोत्री तो जरूर जाए, देखे कि कैसे मां गंगा का उद्गम होता है, किस तरीके से वो जो पूरा का पूरा रूट है ना ऋषिकेश तक, आप देखिए कि कैसे मां गंगा निकलती है और उसके बाद धीमे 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 चौड़ी होती जाती है। मैंने सब अपने इंस्टा पे डाला है, जो संगम होता है देवप्रयाग में वो भी डाला है, रुद्रप्रयाग में जो संगम होता है वो भी डाला है, तो आप देखिएगा वो। और ऋषिकेश में, ये ऋषिकेश से लगभग 30 किलोमीटर पहले का वीडियो है, ठीक है। और ये जैसे जैसे गंगा आगे बढ़ती है वैसे वैसे चौड़ी हो जाती है। ऐसी खूबसूरती शायद आप कभी नहीं देखेंगे। और ऐसा डिवाइन एक्सपीरियंस जब आपको एहसास होता है कि ये नदी जो है ये कितने लोगों को जिंदगियां जीती है, इंक्लूडिंग अस। लेकिन कुछ तो शर्म कर लो, अगर है तो कुछ शर्म कर लो, गंगा में ही डूब मरो, और क्या बोल सकते हैं, क्योंकि हालात इतने बुरे हो गए हैं, इसकी कौन जवाबदेही देगा। मैं भी गया, गया उत्तराखंड, मैं मेघालय गया था, वहां पे इतनी सी भी गंदगी नहीं थी। उत्तराखंड में मैंने देखा कि पहाड़ों पे गंदगी है। घनसाली से पहले मैंने देखा डंप यार्ड बना रखा है पूरा का पूरा। यह चिंताजनक है। पहाड़ों पे आप इतनी सी भी गंदगी नहीं कर सकते, लेकिन आपने पहाड़ों का किया क्या है उत्तराखंड में स्पेशली, ये सोचने वाली बात है। और इसमें सरकार को जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि हम सबकी बात है। इसको सीरियसली लीजिए, क्योंकि हम बहुत सारी चीजें सीरियसली नहीं लेते हैं। हमने क्लाइमेट चेंज को सीरियसली नहीं लिया, अब हम ही मर रहे हैं। हर साल बारिश होती है हम डूब जाते हैं, तूफान आता है हम मर जाते हैं। यही होगा आगे आने वाले समय में, ये और ज्यादा एक्सट्रीम होता जाएगा, गर्मी ऐसी पड़ेगी। तो अब क्या हो रहा है, गंगा के साथ भी हम बहुत ढिलाई बरत रहे हैं। नमामि गंगे प्रोजेक्ट नरेंद्र मोदी ने बहुत अच्छा लॉन्च किया, लेकिन उसकी क्या स्टेटस रिपोर्ट है?
यह समझना पड़ेगा। और अभी जो एनजीटी में मामला गया है डेंजरस है। एक मिनट बस आपका लेना चाहूँगा। चाणक्य नीति का हमारा कोर्स लाइव है, 17 नवंबर से क्लासेस शुरू होंगी। नीति 70 कूपन कोड यूज करिए, आज ये कूपन कोड वैलिड रहेगा, फिर ये कोर्स थोड़ा महँगा हो जाएगा। तो अगर आपको लगता है spiritual development, super rich relationship management, tough times, ये सारी चीजें अगर आपके जिंदगी में कुछ बदलाव ला सकती है तो आप कोर्स को जरूर अवेल कर सकते हैं। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया भाई, आईओएस का एप्पल स्टोर का भी उस पर भी ऐप है हमारा, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वहां से जो भी जिनके पास आईफोन्स है या फिर एप्पल मोबाइल्स या आईपैड जो भी है वो अवेल कर सकते हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल को ये इन्फॉर्म किया गया है कि उत्तराखंड सरकार की रिपोर्ट आई है और उसमें बोला गया है कि जो ओरिजिनेटिंग पॉइंट है गंगा का वो तक पॉल्यूटेड है sewage treatment plant STP discharge से। अब करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या। जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगी, जैसे जैसे लोग आएंगे, ये प्रॉब्लम भी बढ़ती जाएगी। कहीं ना कहीं तो गंदगी जानी ही जानी है, तो सब गंगा में डाल दो। अब गंगा की अगर बात करते हैं तो गौमुख, आप गंगोत्री जाइए, उत्तर काशी उससे पहले 80 किलोमीटर पहले गंगोत्री से उत्तर काशी पड़ता है। उत्तर काशी में रुकिए और देखिए कि गंगा का वो पूरा का पूरा टाउन ही उत्तर काशी में, गढ़वाल डिवीजन में उत्तर काशी में बना है, मतलब गंगा पे ही बना है। बहुत ही खूबसूरत है। इधर शहर, इधर शहर, बीच में गंगा, पहाड़ों के बीच में शहर, बीच में गंगा निकल रही है, बहुत चौड़ी है। उसके बाद एक रोड कटती है केदारनाथ के लिए, और आगे जब आप जाएंगे तब आपको मिलेगा हारसिल, और हारसिल मोस्ट फेमस टाउन अभी बन गया है, गांव है वैसे, टाउन तो नहीं है। 20 किलोमीटर वहां से है गंगोत्री। उसके बाद अगर आप 15 किलोमीटर की ट्रैक कर सकते हैं तो वहां पे गौमुख है, है ना, तो वहां से ही गंगा नहीं निकलती है, याद रखिएगा। वैसे तो आपको बता दूं, जैसे शतोपथ ग्लेशियर हो गया, यहां से गंगा, गंगा का जो जन्म है, मां गंगा, वो देवप्रयाग में होता है। पहले मंदाकिनी नदी आती है, ठीक है, मंदाकिनी नदी आते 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 लगभग 80 किलोमीटर का पूरा का पूरा कोर्स है। उसके बाद रुद्रप्रयाग, जो वन ऑफ द मतलब काफी बड़ा डिस्ट्रिक्ट है उत्तराखंड में, गढ़वाल डिवीजन में, और केदारनाथ भी रुद्रप्रयाग में ही आता है, उसी डिस्ट्रिक्ट में ही आता है। तो रुद्रप्रयाग में संगम होता है, आप समझ सकते हो। रुद्रप्रयाग में अलकनंदा जो अगेन आ रही है, उसका भी 200 किलोमीटर लगभग ट्रैक है, वो ट्रैक कह रहा हूं, कोर्स है, वहां पे दोनों मिलती हैं रुद्रप्रयाग में। और उसके बाद आगे जब आप जाएंगे तो लगभग ऋषिकेश से 50 किलोमीटर पहले देवप्रयाग पड़ता है।
तो एक तरफ से आती है अलकनंदा और एक तरफ से आती है भागीरथी, तो देवप्रयाग में दोनों मिलते हैं, संगम होता है। और वो आप, मैं वीडियो यहाँ पे लगा नहीं पाया, आप इंस्टा पे मेरे देख लीजिएगा, वो आप एकदम देख सकते हैं कि इधर जो है वो अलकनंदा का पानी आ रहा है और इधर जो है वो भागीरथी का पानी आ रहा है, और वहाँ पे गंगा मां का उद्गम होता है। उसके बाद कोर्स जो है वो आगे बढ़ता है और फिर वो धीमे धीमे मां गंगा चौड़ी होती जाती है। फिर आता है आपका हरिद्वार, स्लोप बहुत तेजी, और ऋषिकेश, ऋषिकेश में बहुत चौड़ी हो जाती है। अगर आपको सबसे खूबसूरत स्वरूप देखना है मां गंगा का, ऋषिकेश चाहिए, बहुत ही खूबसूरत। और उसके बाद फिर पूरा राज्यों को, 11 राज्यों को कवर करते हुए 50 करोड़ लोगों, पूरा नॉर्दर्न प्लेन्स ही गंगा ने बनाया है। हिमालयन रिवर सिस्टम का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ढाई हजार किलोमीटर का पूरा कोर्स ड्रेनेज सिस्टम। देन उसके बाद वो फिर उत्तराखंड से होते हुए हरियाणा, फिर यूपी, देन बिहार, फिर बंगाल, और अल्टीमेटली वो बांग्लादेश में एंटर करती हैं और दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है सुंदरबन, जो अगेन बहुत ही जीवों को जिंदगियाँ देता है। आप समझ रहे हैं? तो ये गंगा है और इसमें 50 करोड़ के करीब लोग डिपेंडेंट है डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली। भारत की जीडीपी, राज्यों की जीडीपी ही गंगा मां गंगा से चलती है। लेकिन जब ऐसे हालात देखते हैं कि जहाँ से ओरिजिनेट हो रही है मां गंगा, वहीं वही ही पॉल्यूटेड है, तो फिर आप क्या करेंगे? तो अब यहाँ पे जो ट्राइब्यूनल है, एक प्रॉपर रिपोर्ट देखी, ट्राइब्यूनल ने बोला कि स्टेट और जहाँ जहाँ से गंगा निकल रही है आप रिपोर्ट दीजिए। आपने मजाक बना रखा है क्या? This is not a joke. और वही बात है कि इसमें कुछ तो गड़बड़ है, क्योंकि इस समय गंगा जो है वो top 10 मोस्ट पॉल्यूटेड रिवर में आती है। समझ रहे हैं? होली गंगा कहते तो हम बहुत बड़ी बड़ी बातें हैं, लेकिन क्या ग्राउंड रियलिटी पे हम वो कर रहे हैं? इंसान अपनी लालच में, चाणक्य यही बताते हैं कि इंसान अपनी लालच में अंधा हो गया है। दोस्तों एक चीज मैं बोलना चाहूँगा कि अगर चाणक्य नीति का कोर्स आप अवेल करना चाहते हैं तो इसे तीन सौ रुपए का कोर्स है, नीति 70 कूपन कोड आप यूज करते हैं, हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि spiritual wisdom, flow state, relationship management, ये सब चीजें आपको हेल्प करेंगे तो आप कोर्स को ले ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दिया, और साथ ही साथ जिनके पास एप्पल आई, आईओएस है, मतलब एप्पल स्टोर में भी हमारा ऐप लिस्टेड है, तो वो आप कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, वहाँ पे लिंक दिया हुआ है। ठीक है, तो सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड सिटी में से एक, अब आप देख सकते हैं उत्तराखंड से होते हुए, ठीक है, पूरा संगम होते हुए, ये एकदम यूपी बिहार सब कुछ कवर करते हुए, ये यहाँ पे सबसे बड़ा बांग्लादेश में ये डेल्टा बनाती है। ठीक है ना। और अगर हम बात करते हैं पॉल्यूशन की, तो भयानक पॉल्यूशन हमको देखने को मिल रहा है। एक तो इंडस्ट्रिया का, इंडस्ट्रीज का पॉल्यूशन भी यहीं पे जाता है, ठीक है।
उसके बाद जो ड्रेनेज प्लांट है वो भी, फिर उसके बाद जो हम लोग गंदगी फैलाते हैं कि जो भी खराब चीज है वो नदी में ही डाल दो, जो भी खराब है, कपड़े खराब है, अभी कुंभ होगा, बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसके बाद जो गंदगी होगी क्या उससे निपटने के लिए सरकार ने इंतजाम किए हैं? यह देखना पड़ेगा कि ठीक है, बहुत कुछ है, हम गणपति फेस्टिवल मनाते हैं, हम सारे फेस्टिवल मनाते हैं, लेकिन उसके बाद नदियों की जो ऐसी की तैसी होती है, जो गंदगी होती है, क्या हमारी ये जिम्मेदारी नहीं है कि आप ये जो भगवान है ये नेचर ही है, तो जब भी आप इनको सेलिब्रेट करें तो हमारी जिम्मेदारी नहीं है कि आप वहां पे मत डालें, स्पेशली वो चीजें जो आपको जिंदगी दे रही हो। लेकिन हम इतने समझदार तो है नहीं, और ये हम ही को ही मारेगा। आपको क्या लगता है ये हम बचेंगे तो है नहीं। तो जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव ने यही बताया है कि जो मोस्ट प्रोबेबल नंबर है 540 अपॉन 100 एमएल, इससे कम होना चाहिए, लेकिन ये इतना है, इससे काफी कम होना चाहिए। और आपको बता दूं कि 1 मिलियन लीटर्स पर डे, इतना एक एमएलडी जो है कैपेसिटी एसटीपी गंगोत्री में ही जा रहा है। आप विश्वास करेंगे इतना ज्यादा सीवेज तो सिर्फ और सिर्फ गंगोत्री में ही जा रहा है। आप बाकी राज्यों का क्या ही बोलेंगे, या बाकी जहां से गंगा आ रही है। Human excreta, faecal coliform levels, वो माइक्रोब्स, वो बैक्टीरिया जो कि ह्यूमन और एनिमल एक्सक्रीटा से जनरेट होते हैं, जो हम पॉटी करते हैं या जो हम बाथरूम जाते हैं, वो नंबर जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और ये वाटर क्वालिटी वर्स होती जा रही है मां गंगा की। तो आपको कैसे जीवन देगी? यही आप पीते हो, यही आप इस्तेमाल करते हो, तो ये चीजें। और बता रहे हैं कि इट इज नॉट डिजायरेबल कि अगर आप गंगा में डुबकी लगा रहे हो। यमुना में अभी आपने हजार्डस लेवल देखा, पैरेलली यमुना मां भी चलती है, मैं यमुनोत्री भी गया था तो पैरेलली यमुना मां भी चलती है। सत्रह के करीब ट्रिब्यूटरीज है मां गंगा की और उतनी ही यमुना मां की, और दोनों मिलते हैं प्रयागराज में, संगम होता है वहां पे, त्रिवेणी संगम। तो वही बता रहे हैं कि it is not good for bathing, कि नहाने के लिए भी सही नहीं। अभी छठ पूजा में दिल्ली में हजार्डस लेवल, इतना झाग इतना बड़ा बड़ा, उसके बावजूद लोग वहां पे डुबकी लगा रहे हैं। तो ये पांच नवंबर एनजीटी बेंच जिसमें जस्टिस सुधीर अग्रवाल और ए सेंथिल वेल, उन्होंने यही बोला कि जो जहां से देखिए जो गंगोत्री जहां से ओरिजिनेट होती है वो भी दिक्कत है। तिरपन एसटीपीज है, सीवेज ट्रांसप्लांट है, ठीक है, जो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट है, उसमें से पचास फंक्शनल है। और सबसे बड़ी बात अब ध्यान से सुनिएगा, पचास में से सिर्फ दो पावर, ये दो ट्रीटमेंट प्लांट ऐसे हैं जो कंप्लाई कर रहे हैं, यानी कि रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो कर रहे हैं। बाकी 48 they are not complying to the norms.
अब देखिए सीवेज तो जाएगा ही जाएगा, लेकिन जाने से पहले आप उसको क्लीन करिए। अब इसके बहुत सारे मैसेज हैं, मेथड होते हैं, बायोलॉ-, बायोकेमिकल ऑक्सीजन, ऑक्सीजन डिमांड होते हैं कि आप जो गंदगी होती है उसको रिमूव कर सकते हैं, लेकिन ऐसा हो नहीं था, रहा है। जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो फॉलो ही नहीं किया जा रहा है। और ये जो डिस्क्लोजर्स हैं ये उत्तराखंड बता रहे हैं कि जो अभी जो भी डिस्क्लोजर्स दिए गए हैं स्टेट द्वारा वो डाउटफुल है। तो हम चीफ सेक्रेटरी से ये बोलेंगे कि एक प्रॉपर रिपोर्ट दे कि क्या वाकई में जो एसटीपीज हैं वो कंप्लायंस को फॉलो कर रहे हैं कि नहीं। बता रहे कि बहुत सारे एसटीपी स्पेशली देहरादून, उत्तरकाशी, पौड़ी, चमोली में या तो ये अंडर यूटिलाइज्ड इनको हम यूज नहीं कर पा रहे, या फिर बहुत ज्यादा सीवेज आ रहा है। अब बहुत ज्यादा sewage, that's makes a sense. Why? क्योंकि हद से ज्यादा टूरिज्म आया है और टूरिज्म रेगुलेट करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब अगले साल जब कपाट खुलेंगे तो उत्तराखंड सरकार को कैप लगानी पड़ेगी। इससे ज्यादा लोग, मैं केदारनाथ गया, केदार बाबा के गजब दर्शन हुए, लेकिन वो एक डिसऑर्गेनाइज्ड मंदिर है, हाईली डिसऑर्गेनाइज्ड मंदिर है। केदारनाथ इतना डिवाइन मंदिर है, लेकिन वहां पे प्रशासन के जो आम लोग लगे हुए हैं, या तो पैसा देके वीआईपी में आप जाइए, लेकिन जो आम लोग हैं भाई कितना टाइम लगता है, बस एक लाइन बना दो, वो जो ग्रिल है उसको बस इत-, इत-, थोड़ा ही सा था, आपको ऐसे करना है, उसको ऐसे लेके आना है। और दो पुलिस वाले जो है वो कपाट गर्भगृह में जहां पे 10 लोगों की घुसने की जगह है वहां पे 25-30 घुस रहे हैं, मारामारी मची हुई है। आम लोगों के लिए बता रहा हूं जो नॉर्मल दर्शन करते हैं। तो क्या जैसे हमारे बाकी मंदिर है वैसे ऑर्गेनाइज नहीं होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए, होना चाहिए। दिस इज दी, समझना पड़ेगा हमको, ये रियलिटी है केदारनाथ की। जो रास्ता है वो इतना डेंजरस है भाई, या तो पैदल जाओ, हेलीकॉप्टर से जाओ, घोड़े वोड़े से तो बिल्कुल ही मत जाओ, बिल्कुल भी। तो आपको सम, ये, ये चीजें ना, ये समझनी पड़ेगी सरकार को, और टूरिज्म पे कैप लगाना पड़ेगा क्योंकि पहाड़ों को बचाना है। टूरिज्म पे रोक लगानी पड़ेगी, इतने ही टूरिस्ट आएंगे और अगर इससे ज्यादा आ रहे हैं तो हम लेंगे नहीं, वरना यही होगा। अब यही बता रहे कि high excess quantity of sewage जो है, जितना है हरिद्वार टेहरी में स्पेशली, जितना वो डील कर सकते हो उससे ज्यादा सीवेज आ रहा है। और इसमें जो बैकफ्लो होता है, फ्लडिंग होती है, हद से ज्यादा सीवेज आएगा, फ्लडिंग भी हो जाएगी, रास्ता रुक जाएगा नदी का, उसकी तो कोई बात ही नहीं हुई है। सबसे बड़ी बात यह है। साथ ही साथ 63 अनटैप्ड ड्रेन, ये डायरेक्टली अपना पानी गंगा में, ये जो अनटैप्ड है वो डिस्चार्ज कर रहे हैं। काशीपुर, बासपुर, कीचा डिस्ट्रिक्ट, उधम सिंह नगर का जितने भी ड्रेन है दे आर अनटैप्ड, वो भी अपना पानी लगातार इसमें छोड़ते जा रहे हैं। तो Situation is getting worse. फिर उसके बाद अगली जो रिपोर्ट है बता रहे हैं यहां पे कि उसमें आपको क्लेरिफाई करना पड़ेगा कि आप गंगा को कब क्लीन करेंगे, कब क्लीन करेंगे, और कोई भी सीवेज कैरिंग बीओडी लोड नहीं होगा, ना ही एफसी जो गंगा या फिर उनकी ट्रिब्यूटरीज को ज्वाइन करता है। तेरह फरवरी को अगली सुनवाई होनी है। तो यह बहुत ही चिंता की बात है और इस चीज को एक नेशनल इंपॉर्टेंस मिलना चाहिए। पर्यावरण से लेकर जो भी चीज हो उसको मुखर रूप से या तो प्रधानमंत्री बोले या फिर मीडिया उसको कवर करे, क्योंकि हम तो हमेशा आपको बताते हैं। अभी आज मैं एक और लेक्चर लूंगा, हमारे हिमालय कितने बड़े खतरे में, वो भी मैं आपको बताऊंगा। बाकी आप हमारे कोर्स को अवेल कर सकते हैं। Thank you so much.